Hi everyone, this is Bharti and welcome to my channel Dream Maths. So हमने स्टार्ट किया chapter that is probability. Super easy chapter. अगर आप सारे पार्ट्स इसके सीरियल ऑर्डर में देखते आ रहे हो ना, फिर आपको चैप्टर टफ लग ही नहीं सकता, बहुत इजी लगने वाला है। आज हम करने वाले MultiplicationTheorem. लास्ट क्लास में पढ़ा था MultiplicationTheorem, लेकिन उसमें ना एक टाइप कवर कर लिया था, आज टाइप टू करने वाले हैं। मतलब उसमें सिंपल क्वेश्चंस थे कि हम प्रोबेबिलिटीज को मल्टीप्लाई कर रहे थे। आज भी प्रोबेबिलिटीज मल्टीप्लाई ही कर रहे होंगे, पर क्वेश्चंस पूछने का वे अलग है, जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझना। आज के पार्ट को इंक्लूड करके और आने वाले जितने भी पार्ट्स हैं वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जैसे आज की क्लास में जो क्वेश्चन है ना, 99% चांस है कि इस चैप्टर से क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलने वाला है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने भी आगे आने वाले पार्ट्स भी हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। जितना अभी तक हम पढ़ रहे थे, या तो वो शॉर्ट क्वेश्चंस में आएगा या फिर वो बेस है जो हमें आगे के लिए चाहिए, तो वो तो पढ़ना ही था, बट आज से मेन बिल्कुल एग्जाम मटेरियल जो कहते हैं ना, बिल्कुल जो पेपर में आने वाली चीज है वो स्टार्ट हो रही है। इस चीज को ध्यान से समझो। तो इससे पहले कि ये नहीं कि वो पेपर में नहीं आ सकता, आ सकता है, बट शॉर्ट क्वेश्चंस में आएगा। आज वाला जो स्टार्ट हो रहा है that is most most important type start हो रहा है। करें स्टार्ट फिर फटाफट से, ठीक है। अभी तक हमने एडिशन थ्योरम पढ़ा है। एडिशन थ्योरम के क्वेश्चंस हो सकता है कई बार आ जाए लॉन्ग क्वेश्चंस में, बट ज्यादातर क्वेश्चन शॉर्ट वाले ही अभी तक हमने किए। करते हैं स्टार्ट फटाफट से। ये ना पोस्ट करके फटाफट से स्टेटमेंट नोट कर लो, क्योंकि इतनी इंपॉर्टेंट है ना, जो भी बुक कुछ भी आप फॉलो कर रहे हो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लो ताकि जब मैं आपको रीड करवाऊं आप साथ साथ मेरे रीड कर पाओ अपनी नोटबुक के अंदर। करें स्टार्ट फिर। देखो फर्स्ट क्वेश्चन, अब प्रॉब्लम इन अ स्टैटिस्टिक्स, कोई नया फॉर्मूला नहीं है कि मैं पहले आपको फॉर्मूला बताऊं, फॉर्मूला पहले वाला ही है, क्वेश्चन पूछने का वे अलग है, तो हम क्वेश्चंस के थ्रू ही चीजें समझेंगे, ठीक है। अब problem in statistic is given to three student. अब एक क्वेश्चन था स्टैट्स में, ठीक है, वो मैंने तीन स्टूडेंट को दे दिया, ए को भी, बी को भी, सी को भी। देखो to three students A B and C, एक क्वेश्चन स्टैट्स का मैंने तीन बच्चों को दिया, ए बी एंड सी को। Whose chances of solving it are, मतलब चांसेस है कि पहला बच्चा इसको सॉल्व कर देगा वन बाय टू, सेकंड बच्चे से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा उसके चांसेस वन बाय थ्री, थर्ड बच्चे से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा उसके चांसेस वन बाय फोर। चांसेस का मतलब क्या है? Probability. चांसेस का मतलब probability कि फर्स्ट वाले बच्चे से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा उसकी probability वन बाय टू है, सेकंड वाले बच्चे से हो जाएगा उसकी probability वन बाय थ्री है, थर्ड बच्चे से हो जाएगा that will be one by four. जितना हम क्वेश्चन रीड करते जा रहे हैं उसको हम अपने नोटबुक में लिखते जा रहे हैं कि इससे हमें ये समझ आया, right. What is the probability that the problem will be solve? क्या probability है कि ये क्वेश्चन मेरा सोल्व हो जाएगा? मुझे probability निकालनी है इस क्वेश्चन के सोल्व होने की। ये बात समझ आई? क्वेश्चन समझ आया? पहले सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। यहां तक समझ आ गया, एक क्वेश्चन तीन बच्चों को दिया, उनके सोल्व करने की प्रोबेबिलिटीज दी हुई है, ये क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा at the end of day, मुझे इसकी probability निकालनी है, इसमें कोई दिक्कत। आप ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मुझे सोल्ड होने की probability पूछी गई है, मतलब कंबाइंड probability. फर्स्ट बच्चा सॉल्व कर रहा है, सेकंड थर्ड मुझे नहीं पता, उन्होंने कंबाइंड probability पूछी है कि ये क्वेश्चन सोल्व हो जाना चाहिए। दैट इज multiplicationtheorem का क्वेश्चन है। जब भी आपसे कंबाइंड काम की probability पूछी जाए, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन था कि तीनों में हेड आना चाहिए, वो भी एक कंबाइंड तीनों की बात हुई थी, वो multiplicationtheorem का क्वेश्चन था। इसमें आया है कि क्वेश्चन सोल्व हो जाना चाहिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड वो नहीं पता, कंबाइंड बस क्वेश्चन सोल्व हो जाना चाहिए, ये multiplicationtheorem का क्वेश्चन है। दूसरी चीज, फर्स्ट वाले को क्वेश्चन आता है उससे सेकंड वाले को इफेक्ट नहीं पड़ता। ये नहीं कि फर्स्ट वाले को क्वेश्चन सॉल्व करना आता तो सेकंड वाले को भी आएगा, ये जरूरी नहीं है कि फर्स्ट वाले को क्वेश्चन सॉल्व करना आता तो सेकंड वाले को नहीं आएगा, ये भी जरूरी नहीं है। ये इंडिपेंडेंट है, एक को अगर क्वेश्चन सॉल्व करना आता है उससे दूसरे को कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। हाँ, ये चीटिंग नहीं कर सकते, इनको दूर दूर बिठाया मैंने, ये नहीं कि एक को आता तो वो बी को दिखा देगा, नहीं, इनको दूर दूर बिठाया है, ठीक है। अब ए को क्वेश्चन आता है उससे बी को कोई फर्क नहीं पड़ता, बी को क्वेश्चन आता है उससे सी को कोई नहीं फर्क पड़ता, तो ये independent events भी है। तो ये multiplicationtheorem है क्योंकि क्वेश्चन सॉल्विंग की बात हो रही है, कंबाइंड बात कर दी भी क्वेश्चन मुझे सॉल्व चाहिए, चाहे ए कर रहा है चाहे बी या सी, ये नहीं कहा, कंबाइंड की मुझे क्वेश्चन सॉल्व चाहिए। फिर इंडिपेंडेंट, एक को क्वेश्चन आता है उससे दूसरे को इफेक्ट नहीं पड़ रहा, तो ये इंडिपेंडेंट भी है, multiplicationtheorem भी है, इंडिपेंडेंट भी है। अब क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, पर उसने ये नहीं कहा कि क्वेश्चन कौन सॉल्व करके देगा, फर्स्ट वाला, सेकंड वाला, थर्ड वाला। अगर वो हमें पहले पूछ लेता कि क्वेश्चन मेरे को फर्स्ट बच्चे से ही सोल्व करवाना है, सेकंड और थर्ड ना कर पाए, इसकी probability बताओ, तो ये टाइप वन का क्वेश्चन बन जाता। मैं फर्स्ट वाले की probability सोल्व करने की मल्टीप्लाई कर देती, सेकंड वाले की ना करने वाले से और थर्ड वाले की ना करने वाले से। ये चीज समझ आई कि नहीं मुझे ये बताओ। अगर मुझे क्वेश्चन में सिर्फ सोल्ड की ना पूछ के ये पूछा जाता कि कौन सा बच्चा इसको सोल्व करके दे रहा है, मान लो ए सोल्व करके दे रहा है, बी नहीं दे रहा, तो ये टाइप वन बन जाता। जब मुझे प्रॉपरली डिफाइन होता कि probability सोल्ड की किस बच्चे के थ्रू सॉल्व करके निकलवानी है, वो टाइप वन हो जाता जब पूरा हमें डिफाइन होता है। लेकिन सिर्फ सोल्ड पूछ लिया, ये फर्स्ट बच्चा सॉल्व करेगा, सेकंड या थर्ड हमें नहीं पता, तो ये मेरे पास टाइप टू हो जाता है। multiplicationtheorem तो है क्योंकि कंबाइंड सॉल्विंग की बात कर दी, इंडिपेंडेंट भी है, एक को क्वेश्चन आता है उससे दूसरे को इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, और इसके बाद अब डिफाइन नहीं कर रखा कि किस बच्चे से सॉल्व करवाना है, तो ये multiplicationtheorem की टाइप वन नहीं टाइप टू है। और ये क्वेश्चन करने बहुत इजी है, टाइप वन से भी इजी है। करें स्टार्ट फिर, बहुत सिंपल है, ध्यान से समझना। देखो क्या कह रहे हैं, probability that the problem will be solve. ठीक है, probability निकालनी है कि प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। जब भी आपको टाइप टू का क्वेश्चन रिकॉग्नाइज हो जाए कि ये तो टाइप टू का क्वेश्चन है, आपने इससे उल्टा probability निकालनी है। उसने पूछा ना कि प्रॉब्लम विल बी सोल्ड, आपने प्रॉब्लम नॉट सोल्ड की पहले probability निकालनी है। बहुत सिंपल सी चीज। उसने probability किसकी पूछी है? प्रॉब्लम विल बी सोल्ड, लेकिन हमें किसकी निकालनी है? प्रॉब्लम नॉट सोल्ड की पहले probability निकालनी है। उससे होगा क्या, पहले हम प्रॉब्लम नॉट सोल्ड की probability निकाल लेंगे, ठीक है, वो हमें निकालनी आती है, मैं अभी बताती हूँ आपको कैसे निकालते हैं। फिर प्रॉब्लम सोल्ड के लिए हम उसको वन में से माइनस कर देंगे, मेरे पास मेरा रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा। जब भी किसी काम के करने की probability होती है ना, वन में से माइनस करके ना करने की आ जाती है, उसकी उल्टी probability आ जाती है। अगर कोई प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रही उसकी probability आपके पास आ जाए तो वन में से माइनस करके उसके उल्टे की probability आ जाएगी। नोट सोल्ड का उल्टा क्या होता है? सोल्ड। तो नोट सोल्ड की एक बार probability आ जाए, वन में से माइनस करके उसके सोल्ड की probability आ जाएगी। जब भी आपके पास किसी एक चीज की probability हो उसके उल्टा की probability आप निकाल सकते हो अगर उसको वन में से माइनस कर दो। ठीक है, अभी क्वेश्चन करते हैं, बहुत अच्छे से समझ आएगा। मैंने आपको मेन चीज बता दी करना क्या है। तो सबसे पहले हम किसकी probability निकालेंगे? नोट सोल्ड की। बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। अब नोट सोल्ड की क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा, मतलब फर्स्ट वाले बच्चे से भी नहीं हो रहा, इंटू सेकंड वाले बच्चे से भी नहीं हो रहा, इंटू थर्ड वाले बच्चे से भी नहीं हो रहा सोल्व। ये बार मैं ए बी सी के ऊपर लगा रही हूं, इसका मतलब फर्स्ट बच्चे के ना सोल्व करने की probability इंटू सेकंड बच्चे की इंटू थर्ड बच्चे की, ठीक है। फर्स्ट बच्चे की सोल्व करने की probability क्या थी? दैट इज वन बाई टू। तो नोट सोल्ड की क्या आएगी? उल्टा कर रहे हैं ना, सोल्व करने की वन बाई टू है, ना सोल्व करने की वन माइनस वन बाई टू, उल्टा की probability वन माइनस करके निकल जाती है, ठीक है। That will be one by two. B के ना सोल्व करने की probability क्या होगी? बी के सोल्व करने की कितनी है? One by three. B bar कैसे निकलेगा? बहुत सिंपल है, one minus one by three करके। इसको पूरा कैलकुलेट ना करना पड़े ना, सिंपल सी चीज बताती हूँ। आप ये नीचे वाला नंबर है ना, लिख दो इसको, लिख दिया। ऊपर इससे कम, दैट इज टू, थ्री से कम कितना होता है? टू, वो आपका वन माइनस का ही आंसर होता है। कोई भी आपके पास, मान लो आपके पास है पी ऑफ सी कितना दे रखा है, दैट इज, इसी का कर लेते हैं, पी ऑफ सी कितना दे रखा है? वन बाई फोर, ठीक है। आपने इसकी नोट की निकालनी है, वन माइनस वन बाई फोर करोगे, एलसीएम लेके देखने की जरूरत नहीं है, आप ये नीचे वाला नंबर लिखो, लिख दिया मैंने, ऊपर एक कम लिखो थ्री बाय फोर, तो पी ऑफ सी बार कितना आएगा? थ्री बाय फोर। पूरा एलसीएम दे के भी जरूरत नहीं है देखने की, आप नीचे वाला नंबर लिखो, एक कम करो, वो उसके नोट की आ जाएगी, ठीक है। आप देखो पी ऑफ ए बार कितना आया, दैट इज मेरे पास one by two. P of B bar कितना आया, that is two by three. P of C bar कितना आया, दैट इज थ्री बाय फोर। बहुत सिंपल है, बहुत ध्यान से चलते जाएंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, टू से टू कैंसिल होगा, थ्री से थ्री कैंसिल होगा, answer will be one by four. तो पी जो probability है कि क्वेश्चन सोल्ड नहीं होगा किसी बच्चे से, वो वन बाय फोर है। बहुत सिंपल सी चीज है, ठीक है। आप पेपर में लिखोगे कैसे, पहले आप पेपर में पी ऑफ ए P of B, P of C लिख लोगे, ठीक है। उसी के साइड में P of A bar, P of B bar और पी ऑफ सी बार निकाल लेना, ठीक है। फिर यहाँ पे probability ऑफ नोट सोल्ड निकालोगे, that is P of A bar into B bar into C bar. ये अभी मैंने आपको सोल्व करके वन बाय फोर निकाल के दी। ये एग्जैक्ट मेथड है पेपर में लिखने का, लेकिन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीजें समझा रही हूँ, तो मैं डायरेक्टली अगर ऐसे नोट की निकाल दी तो आप कहते हैं मैम क्यों निकाल दी, बट आपको समझ आ गया है। अब आपने एग्जाम में पहले P A, P B, P C और फिर इसके A bar, B bar, C bar भी साथ ही निकाल लेना। Problem will be solve, question important है, ठीक है। अब probability नोट सोल्ड की आ गई मेरे पास, आ गई ना probability किसकी, नोट सोल्ड की। अब किसकी निकालूंगी, सोल्ड की। अब देखो उल्टा निकाल रहे हैं ना हम इसका, तो वन माइनस नोट सोल्ड करके आ जाएगी। किसी भी चीज की probability निकालनी है, उसके उल्टा की probability है, उल्टा का मतलब समझ रहे हो, मैं नो लगा रही हूं उसमें। सोल्ड की probability निकालनी है, मेरे पास नोट सोल्ड की है, वन में से माइनस करके सोल्ड की आ जाएगी। वन में से माइनस करके हमेशा उल्टी probability आ जाती है, तो वन माइनस वन बाय फोर, इसका भी एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है, नीचे वाला नंबर लिखा, ठीक है, एक नंबर कम लिखा। जब भी वन में से जो माइनस कर रहे हो ना, एलसीएम लेके देखने की जरूरत नहीं है, नीचे वाला नंबर लिखो, ऊपर एक कम लिख दो, तो probability की क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा at the end of the day is three by four. बहुत सिंपल है अगर ध्यान से चीजें समझो, ठीक है। अगर वो डिफाइन कर देता ना कि क्वेश्चन कि मुझे फर्स्ट वाले बच्चे से सॉल्व कराना है, इसकी probability बताओ, वो टाइप वन हो जाता। क्वेश्चन सॉल्व कराना है, multiplicationtheorem है, लेकिन वो डिफाइन नहीं करके दे रहा मुझे कि वो फर्स्ट बच्चे से सॉल्व चाहिए उसे, सेकंड बच्चे से या थर्ड बच्चे से। इसलिए ये टाइप टू का क्वेश्चन है कि कंबाइंड probability में वो डिफाइन नहीं करके दे रहा है कि किस बच्चे से सॉल्व कराना है। वो एक बच्चा भी सॉल्व कर सकता है, दो भी कर सकता है, क्या पता तीनों का आंसर आ जाए। तो जब हमें डिफाइन नहीं दे रखा कि किस बच्चे से सॉल्व कराना है question, that will be of type two multiplicationtheorem। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से दोबारा करके जरूर देखना, 99% चांस है ये पेपर में आएगा क्वेश्चन। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे पक्का ही क्लियर हो गया अच्छे से ना, देख लो। चलो फिर सेकंड करते हैं, अभी आपको खुद समझ आएगा, ध्यान से देखना। A candidate mister X is interviewed for three post. अच्छा तीन पोस्ट थी, ठीक है। For the first post there are three candidates. First post के लिए तीन पोस्ट हैं, मैं तीनों पोस्ट के लिए इंटरव्यू देने गई। हो सकता है ना मैं फर्स्ट पोस्ट के लिए भी दे दूं, सेकंड के लिए भी, थर्ड के लिए, जिसमें सिलेक्शन हो जाए। तो ठीक है, फर्स्ट पोस्ट के लिए तीन कैंडिडेट्स देने गए थे, राइट। सेकंड पोस्ट के लिए कितने गए थे, फोर, और थर्ड के लिए कितने गए थे, टू कैंडिडेट्स गए थे। Okay, what are the chances, chances क्या है of mister X getting selected, इसके क्या चांसेस हैं कि मिस्टर एक्स सेलेक्ट हो जाएंगे। तीन पोस्ट थी, तीन वैकेंसी, तीन सीट्स खाली है, मैं तीनों के लिए इंटरव्यू देने गई। पहली सीट के लिए तीन लोग गए थे, सेकंड सीट के लिए फोर, थर्ड सीट के लिए टू कैंडिडेट्स थे।
अब इसकी क्या probability है कि मैं किसी ना किसी में सिलेक्ट हो जाऊंगी, इसकी probability बतानी है। क्लियर है चीज? अब ध्यान से देखना, मिस्टर एक्स सिलेक्ट हो जाएंगे, इसकी probability बतानी है, लेकिन ये नहीं इसने पूछा कि किस पोस्ट में सिलेक्ट हो जाएंगे। कंबाइन तो पूछ लिया, तीन हमें पोस्ट बता दी, सिलेक्शन में कितने कितने लोग आए, अभी क्वेश्चन करेंगे समझ आएगा, वो सब बता दिया, लेकिन उन्होंने क्या कहा, probability गेटिंग सिलेक्टेड की किस पोस्ट में सिलेक्ट होगा ये नहीं पूछा। ये टाइप टू है जहां पे probability तो कंबाइन पूछी जा रही सिलेक्शन की, लेकिन डिफाइन नहीं मुझे करके दिया कि किस पोस्ट के लिए वो सिलेक्ट हो रहे हैं। जैसे वहां पे डिफाइन नहीं करके दिया था ना किस बच्चे ने क्वेश्चन कर दिया, यहाँ पे नहीं डिफाइन करके दिया कि किस पोस्ट के लिए वो सिलेक्ट हो रहे हैं, इसलिए इसको क्या कहते हैं, टाइप टू में आ गया multiplicationtheorem का। अब इसमें दिक्कत तो नहीं है। अब ध्यान से देखो, अब मिस्टर एक्स बीइंग सिलेक्टेड, हमें पता है कि हमें उल्टा लेना होता है ऐसे क्वेश्चंस में, तो हम पहले probability निकालेंगे कि नॉट गेटिंग सिलेक्टेड, कि हमारे जो मिस्टर एक्स हैं वो सिलेक्ट नहीं होंगे, इसकी probability हम पहले निकालेंगे, वन में से माइनस करके हमें सिलेक्शन की मिल जाएगी। ठीक है, अब probability of not getting selected चाहिए, ठीक है मुझे, मतलब वो फर्स्ट में भी सिलेक्ट नहीं हो रहे, सेकंड में भी सिलेक्ट नहीं हो रहे, थर्ड में भी नहीं हो रहे, इसको मैं मल्टीप्लाई कर दूंगी कि वो फर्स्ट वाले में भी सिलेक्ट नहीं हो रहे, इंटू वो सेकंड वाले में भी नहीं हो रहे, इंटू वो थर्ड वाले में भी नहीं हो रहे, इनकी probability से मल्टीप्लाई करके नॉट गेटिंग सिलेक्टेड की निकाल लूंगी। ठीक है, अब देखते हैं, अब for the first post three candidates हैं, तो वो फर्स्ट वाले में सिलेक्ट हो जाएंगे, इसकी क्या probability है, टोटल थ्री कैंडिडेट्स, हमारे मिस्टर एक्स एक है, वन बाय थ्री probability है कि वो फर्स्ट पोस्ट के लिए सिलेक्ट हो जाएंगे। मुझे ये पी ऑफ ए बार निकालना है ना, तो पहले पी ऑफ ए तो निकालूं तभी पी ऑफ ए बार निकालूंगी। तो उन्होंने कहा है कि फर्स्ट पोस्ट के लिए थ्री कैंडिडेट्स थे, यहाँ पे डायरेक्टली प्रोबेबिलिटीज नहीं दी गई चांसेस की मैं पी ऑफ ए लिख दूं, उन्होंने कहा फर्स्ट पोस्ट के लिए थ्री थे, ठीक है, मिस्टर एक्स कितने थे, वन, टोटल कितने हैं थ्री, तो वन बाय थ्री आ जाएगा। पी ऑफ ए बार क्या आएगा, वन माइनस वन बाय थ्री, मैं एलसीएम लेके नहीं देखूंगी, मैं पहले नीचे वाला नोट कर दूंगी थ्री और फिर एक ऊपर कम, that is two by three, right. P of B देखो क्या आएगा, that will be second post के लिए कितने थे, फोर थे, मिस्टर एक्स कितने हैं मेरे पास, वन, वन बाय फोर हो जाएगा। पी ऑफ बी बार क्या आएगा, दैट इज फोर नीचे और एक कम। पी ऑफ सी टोटल कितने थे, टू, ठीक है, मिस्टर एक्स कितने हैं, वन, ये रहा। पी ऑफ सी बार क्या आएगा, नीचे वाला एज इट इज नोट कर दो, दैट इज टू, ऊपर एक कम, वन बाय टू। ये बात समझ आई। कई क्वेश्चंस में डायरेक्ट प्रोबेबिलिटीज दी होती हैं, यहाँ पे आपको probability खुद निकालनी थी, इसमें कोई दिक्कत। नेक्स्ट देखो, अब मैं यहाँ पे बस इन्हें मल्टीप्लाई कर दूंगी। पी ऑफ ए बार कितना है, ध्यान से देखो, पी ऑफ ए बार कितना है, that is two by three, P of B bar three by four, P of C bar one by two.
और ये इंडिपेंडेंट भी थे। अगर मेरी सिलेक्शन एक में हो जाती है तो ये नहीं दूसरे में नहीं होगी, क्या पता मेरी सिलेक्शन दोनों पोस्ट में हो जाए, बाद में मैं चूज करूं कि कौन सी पोस्ट में मुझे जाना है। तो ये इंडिपेंडेंट भी है multiplicationtheorem है, क्योंकि कंबाइन है इसलिए इनकी प्रोबेबिलिटीज नोट की मल्टीप्लाई हो रही है, राइट। अब यहाँ पे क्या करेंगे, 3 से 3 कैंसिल, 2 से 2 cancel, answer will be 1/4 किसकी, नोट गेटिंग सिलेक्टेड की। अब आगे चलते हैं, probability निकालते हैं गेटिंग सिलेक्टेड की। कैसे निकलती है, 1 माइनस नोट वाली करके, है ना, नोट गेटिंग सिलेक्टेड की माइनस करके, 1 माइनस 1 बाई 4, नीचे वाला एज इट इज लिखते हैं, ऊपर एक कम, आंसर विल बी 3/4। सुपर इजी क्वेश्चंस है। अगर आपने मेरी बातें ध्यान से सुनी है, अब सिर्फ सुनना नहीं, माइंड भी यहीं प्रेजेंट था, फिर आपको क्वेश्चन टफ नहीं लग सकता। आज से probability के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं, जहां से क्वेश्चंस आते हैं। एडिशन थ्योरम से क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन जो मेन, जो मतलब 101% जहां से चांसेस हैं, वो आज हमने स्टार्ट कर दिए हैं क्वेश्चंस, तो इनको अच्छे से समझो। ये क्वेश्चन रिपीट जरूर करना, 99% चांसेस है आपके एग्जाम में क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है। I hope you like this video. If you like this video do like, share, comment. Comment करके बताना मुझे आपको कि क्वेश्चन इजी लगे हैं, and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.